इसके लिए यह कुलर है, सिंफवनी सूमो कुलर है, और एफरील का मैना आ गया है और और इक स्टेट में शायद गळमी जो रैड़ने लगए है, इसी को लेकिर व्डियो स्टार्ट करतें, सब्सक्राइब करें और गर्मी के तो ऐसा हलत है कुछी मच्छर बहुत ही जाता है और कल जो है मैंने स्कूलर को पुरा क्लीन किया था तो मैं उन्हीं आइडिया नहीं कैसा है इसे जो है मैं खोल के करूँ बट एनिहाँ मुझे यह दो जो क्लिप दिखे इसे मैंने ऊपन किय यह पाड आगया उस तरफ कभी मैंने खोल के पाड उपन किया इसे वाश्रूम लेके गया इसे अच्छे से हनीकोम को मैं अच्छे से धोया धोके अंदर पूरा साफ सफाई करके जो है मैंने और यह जो पीछे का जोने मैं कोलने नहीं क्यों काफी काफी सा रहे इसमें अच्छे सब्सक्राइब करें अपना व्लॉगिंग कैमेरा जो है उसका एक सेट अप में बनाओ तो मैंने वह चीज बनाया तो मैं आपनों कुछ शोकर्त हो कि एक्जर्क्री मैंने क्या बनाया है कि यह देखो भाई यह देख रहे हो यह हमारा लॉगिंग सेट अप तो इसको रखते हैं अभी फिलाल यहां पर और निकालते हैं अपना ट्राइपॉर्ड चलो ट्राइपॉर्ड निकाल के दिखाते हैं exactly setup हमारा है कैसा तो basically देखो ये है हमारा light और extreme acoustic का mic और ये setup में fit कर लेता हूँ आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये actually कैसे लगता है तो guys देखो ये है अपना setup ये हमारा vlogging setup जो है ready हो गया है और अभी मैं इससे डारेक्ट शूट करूँगा तो चलते हैं बाहरा देखते हैं कि footage जो है वो कैसे आता है और कैसे recording होता है बात दुकिए और जो भी ब्लॉग आप देखोगे वो इसी camera से शूट किया जाएगा तो guys आप देख सकते हो almost ये जो है अपना इसके माइक तो मैं सेट कर लिता हूँ और आप देख सकते हैं कि यहां पर आप देख सकते हो फाली चेयर है ये यहां यह सब्सक्राइब और यह कुछ सेटाप आप हमारी वालेंटाइन खड़ी है यहां पर और यह खड़ी है यहां पर हुआ यूँ था कि कुस जिनों पहले मैं गया था और जाके इसका हम लोग ने बाबुल्दा जो है वो आय थे आने के बाद जो नोंने यहां पर हम अगयरा भरके इस पर लगवाया है और जैसी हमें टाइम मिलता है और हम लोग लाके इससे यहां पर फिट करेंगे और लेट सी कब तक जो है हम लोग का यह काइनेटिक जो है वो रेडी हो फिलाल मैंने सूचा कि पलसर को भी रेडी नहीं करूंगा उसे कुछ दिन जाने द काम चल देख लेटे सर्टेंशन चल रहे हैं वक्ति नहीं मिल रहा है कि क्या करें नहीं करें बट एनिहां मैनेज कर रहे हैं और यहां का नजारा देखो आप कुछ ऐसा है यह देख लो पूरा एकदम यहां पर खेद भी जो है पूरा गार्डन जो है पुरा भर गया है और तिलाल चलो क्योंकि मुझे फुटेज भी चेक करना है कि exactly फुटेज जो है कैसे आ रहा है माइक्रोफोन जो है हम जो यूस कर रहे है इस पर भी देखना होगा recording यह कैसे कर रहा है कितना level volume जो है यह catch कर रहा है क्योंकि अगर यह properly कर पाए work तो इस ही माइक को में कि अत्रें लकडियों को मैंने रखा था तो कि महाँ पर फूल पर रहा है gonna कले बखांग और अधे हरा कि महां ने भी महां पर जो है गेट के कौने में अएक गांटी थाए के पाई रखा हुआ है आप लोग भी जो है काफी दिक्कत हो जाता है पानी पीने के लिए हर कोई जो है रखता नहीं तो फिलाल यह जो है पूरा मैंने प्लास्टिक वस्टी देखें कवर करके रखाया है चलते हैं अंदर और फुटेज को चेक करते की कैसे फुटेज यह आया है इंदर प्लास्टिक वार में धुटेज दाखिए गरें तो आप शुटेज पिस्टों के इंदर ऑनी के क्वेशा गए दाखिए वी क्लिप टे लागी है अच्छा होता है और आपको काफी अच्छा जो है एक जूस भी बिल जाता है तो फिलाल अभी बेल पना बनेगा तो मैं इसका फुटेज चेक करता हूग फुटेज जो है वह कैसे आया है वाल्यूम प्रॉपर ले रहा है नियुकि इसमें पहले मैं जो है मॉडिफाइब करव इसमें जो है प्रॉब्लम आ सेकता हूँ तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ और देखते है पुटेज कैसे आया है तो यह है बेल पन्ना यह रेडी हो गया है तो यह है विदाउट शुगर अलड़ी मीठा होता तो मैंने इस नचीनी निलाया नहीं है इससे टेस्ट करते है वाच इनी का जरूआँ है क्योंकि उसका भी काम का इतना सारा प्रेशर है आप देखते हैं कब मुझे वो मिले और जैसी वो मुझे मिलेगा मैं डेफिनिटली उसको आपको बताऊंगा कि एक्स्टरनल माइक जो है कैसे काम कर रहा है तो डेफिनिटली उस लगा के उससे जो है हम फ्यूचर व्लॉक्स हम उससे करेंगे अगर पसंदा है तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल पन्ना अगर आपने नहीं पिया है तो जरूर से ट्राइब कीजिए बहुत ही बढ़िया लगता है बहुत ही अच्छा हेल्दी रिंग है बोड़ी को भी धंडा करता है ये गर्मी में सौन्दा टू झालिएंगोफ घस्राइब ञेन कैसे बहुत है बहुत है।